हेलो फ्रेंड्स ये है अर्वा चावल ये मोटा अर्वा चावल है इसका हम धो के सुखा के आटा पिस्वाएंगे इसे हम सबसे पहले धो लेते हैं अच्छी तरह से दो तीन पानी से धो लेंगे इसका पानी गिरा देंगे इसे तीन पानी से हम धो लिए है अब इसका पानी निकाल देंगे और इसे चलनी में थोड़ी देर के लिए रख देंगे पानी निकल जाएगा तब इसे कपड़े पर पसार लेंगे इसे अब हम एक साड़ी पर हैला दे रहे हैं और ये सुख जाएगा इस प्रकार से और भी चावल धो के हम फैलाए हैं आप देख सकते हैं अब इसे छट पे कड़ी धूप में पसार देंगे और ये अच्छी तरह से सूख जाएगा तब हम इसका कंकड बगेरा अच्छी तरह से चुन लेंगे और आटा पिसवाएंगे ये चावल हम मील में पिसवाएंगे इसलिए इसे कड़ी धूप में सुखाएंगे अगर घर में पिसना हो तो केवल पानी सुख जाने के बाद ये पिसा जाता है इसे हम मील में पिसवाएंगे इसलिए कड़ी धूप में सुखाएंगे सुखने के बाद हम इसका आटा बनाएंगे उसके बाद फिर आप लोगों से मिलेंगे मेरा साथ बनाए रखें